नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। तो आज हम बात करने वाले हैं अभी क्या है, इंडियन एयरफोर्स में एयरमैन की भर्ती रैली है हरियाणा में, उसके बारे में। यानी ये जो भर्ती आई है ओपन भर्ती है, ये बहुत दिनों बाद आई है। लगभग ये 2003 या 4 में आई थी, उसके बाद क्या भर्ती ये आई नहीं। तो अगर आप ये योग्यता रखते हो जो अभी बताई जाएगी और सभी जानकारी आपकी कंप्लीट है तो आप ये फॉर्म ज़रूर भरना, क्योंकि बहुत अच्छी नौकरी है ये। इंडियन एयरफोर्स में क्या है, बहुत से उम्मीदवार है वो क्या है सपना देखते हैं, बहुत से विद्यार्थी सपना देखते हैं और ये सपना साकार करने के लिए क्या है ये आपका टाइम आपको अपॉर्चुनिटी दी गई है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि Indian air force airman requirement rally in Haryana के लिए आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए, आपकी आयु क्या होनी चाहिए, इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है और इसकी सैलरी क्या है, और भी कोई जानकारी जो आपके मन में क्या डाउट बनी है वो सभी जानकारी क्या इस वीडियो के माध्यम से हम क्लियर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की जानकारी को। तो आज की जानकारी किसके बारे में है, Indian air force airman requirement rally 2020 का जो नोटिफिकेशन आपका जारी हो चुका है। भारतीय वायुसेना IAF ambala Cant के लिए एक 2021 जो आपका नोटिफिकेशन है ये, इसके लिए क्या है, ग्रुप एक्स ट्रेड यानी एक्सपेक्टेड एजुकेशन इंस्ट्रक्टर ट्रेड के लिए एयरमैन के पद के लिए क्या भर्ती रैलियों का आयोजन कर रही है। अविवाहित पुरुष उम्मीदवार भारतीय सेना समूह एक्स भर्ती के लिए निर्धारित तिथि और समय पर आवेदन कर सकते हैं। उम्मीदवार ग्रुप एक्स रैली के लिए आवेदन IAF की जो आधिकारिक वेबसाइट है airman selection dot C D A C dot in पर कर सकते हैं। रैली के लिए पूर्व पंजीकरण है वो सत्ताईस सितंबर 2020 को 11 बजे शुरू होगा और 28 सितंबर 2020 को web portal W W dot airman selection dot C D A C dot in पर शाम को 5 बजे बंद होगा। रैली 9 अक्टूबर 2020 से 19 अक्टूबर 2020 तक की आयोजित की जाएगी। भर्ती का आयोजन वो 5 एयरमैन चयन और केंद्रीय विद्यालय 2 वायुसेना अंबाला कैंट में क्या है आयोजित किया जाएगा आपका। इसमें क्या है, हरियाणा के 11 जिले होंगे जिसमें हिसार, जींद, यमुनानगर सहित क्या ये आपके जिले हैं। तो इनकी क्या ये भर्ती है, वहाँ के क्या है जितने भी अभ्यर्थी है वो कैंडिडेट है वो रैली में शामिल हो सकते हैं। उम्मीदवार यहाँ पे क्या है रैली की तारीख, पात्रता मानदंड, ऑनलाइन आवेदन लिंक और अन्य विवरणों की जांच कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा आपका, यानी आपकी शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए जो इंडियन एयरफोर्स में एयरमैन की भर्ती निकली है। उम्मीदवारों ने इंटरमीडिएट में या फिर दस प्लस टू गणित, भौतिकी और अंग्रेजी के समकक्ष क्या है न्यूनतम पचास अंकों के साथ पास किए। यानी अगर आपने बारहवीं क्लास में गणित थी या फिर भौतिकी थी या फिर अंग्रेजी थी, इनमें क्या आपने अगर पचास प्रतिशत अंकों के साथ पास किए और अंग्रेजी विषय में क्या आपके मिनिमम पचास प्रतिशत अंक है तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। अब बात करते हैं आपकी एज लिमिट क्या होनी चाहिए। उम्मीदवार क्या आयु इक्कीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए, अर्थात 17 जनवरी 2000 से लेकर 30 दिसंबर 2003 के बीच जितने भी क्या है जन्मे हुए उम्मीदवार है वो इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसके लिए इंपॉर्टेंट डेट क्या क्या है। तो ऑनलाइन पर रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन डेट है वो 27 सितंबर 2020 से लेकर 28 सितंबर 2020 तक है। एग्जाम डेट आपकी 9 अक्टूबर 2020 से लेकर 19 अक्टूबर 2020 तक है। यानी इन 9-10 दिनों में क्या आपका मेडिकल, फिजिकल और आपकी जो जितने भी इसमें क्या चाहिए दक्षता प्रमाण पत्र के लिए आपको जो भी करना, लिखित परीक्षा, रिटन एग्जाम भी क्या है इसी में हो लेंगे। अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, यानी selection process Indian air force airman के लिए क्या क्या होगा। सबसे पहले आपका फिजिकल टेस्ट होगा। फिजिकल टेस्ट में आपका क्या क्या होगा? फिजिकल टेस्ट में क्या है, एक पॉइंट आठ किलोमीटर की दौड़ छः छः मिनट तीस सेकंड में आपको क्या है पूरी करनी होगी। उम्मीदवारों को शारीरिक दक्षता परीक्षा को पास करने के लिए निर्धारित समय के भीतर 10 पुशअप, 10 सिटअप और 20 स्क्वाट्स भी पूरे करने होंगे। जब आप फिजिकल पास कर लोगे तो आपका रिटन एग्जाम होगा। जो उम्मीदवार पीएफ पास कर लेंगे, पीएफटी पास करेंगे, वे स्थानीय परिस्थितियों के आधार पर उसी दिन या उसके बाद लिखित परीक्षा लेंगे। लिखित परीक्षा वस्तुनिष्ठ प्रकार की होगी। प्रश्न पत्र आपका अंग्रेजी के पेपर को छोड़कर द्वि भाषा यानी हिंदी और अंग्रेजी दोनों में होगा। लिखित परीक्षा क्या होती है वो 60 मिनट होगी। इसमें क्या है दस प्लस टू सीबीएसई पाठ्यक्रम के अनुसार भौतिकी, गणित और अंग्रेजी विषय के जो प्रश्न वो शामिल होंगे। उम्मीदवार को प्रत्येक पेपर में क्या अलग अलग से क्वालिफाई करना होगा। यानी आपका सिलेबस क्या है, सीबीएसई का जो आपका पाठ्यक्रम है दस प्लस टू का, उसी के आधार पर क्या आपका ये पेपर होगा। उन किताबों को अच्छी तरह से पढ़ लें और अच्छी तैयारी करें। फिर आपका टेस्ट होगा एडेप्टेबिलिटी टेस्ट होगा, यानी अनुकूल परीक्षण फर्स्ट होगा। इसमें क्या क्या होगा, जब आप लिखित परीक्षा पास कर लोगे तो उसके एक या उसी दिन या फिर उसके बाद के दिन में क्या है अनुकूल क्षमता परीक्षण एक होगा। अनुकूल क्षमता परीक्षण एक है वो भारतीय वायुसेना में रोजगार के लिए एक उम्मीदवार की उपयुक्तता का आकलन करता है, जिसमें विभिन्न विभिन्न में क्या है जहाँ पे भी क्या है तैनाती शामिल है, यानी आपको ड्यूटी दी जाएगी, किस तरह की आपको ड्यूटी चाहिए। अब बात करते हैं एडेप्टेबिलिटी टेस्ट दो, तो इसमें क्या होगा, अनुकूल परीक्षण क्षमता एक पास करने के बाद क्या आपको दूसरे में क्या है प्रवेश होगा। अनुकूल परीक्षण दो में उन उम्मीदवारों का चयन करना है जो भारतीय वायुसेना के पर्यावरण के अनुकूल हो हो सकते हैं और जीवन के सैन्य मार्ग को समायोजित करने में सक्षम है, तो आपका अनुकूल परीक्षण दो होगा। फिर आपका होगा मेडिकल एग्जामिनेशन। मेडिकल एग्जामिनेशन क्या होगा, जब आप अभ्यर्थी टेस्ट है वो दो उत्तीर्ण करने वाले अभ्यर्थियों की चिकित्सीय जांच अक्टूबर 2020 में की जाएगी।
वायुसेना की टीम है वो क्या है, एआईएफ चिकित्सा मानकों और मौजूदा नीति के अनुसार चिकित्सा परीक्षण आयोजित की जाएगी। यानी ये आपका पूरा प्रोसेस होगा जिसमें क्या आपको नौ से अठारह अक्टूबर के बीच आपका जो भी चीज़ें होंगी वो ये होंगी। ये आप जब पार कर जाओगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। सिलेक्शन हो जाने के बाद सबसे बड़ी बात क्या आती है आपकी, इंडियन एयरफोर्स एयरमैन 2020 की सैलरी क्या होगी। तो सैलरी की अगर बात करें तो प्रशिक्षण के दौरान आपकी सैलरी है वो चौदह हज़ार छः सौ रुपये प्रति माह भुगतान किया जाएगा। ट्रेनिंग पूरी हो जाएगी उसके बाद आपको तैंतीस हज़ार सौ रुपये की आपकी प्रति माह तनख्वाह होगी। साथ में आपको क्या महंगाई का भत्ता जैसा भी हो क्या लागू होगा, यानी आपको प्रदान किया जाएगा। तो इसमें बहुत अच्छी सैलरी है, बहुत अच्छी जॉब है। एक समाज में क्या है जिसकी अच्छी कदर होती है वो जॉब है। अगर आप योग्यता रखते हो तो आप रैली में ज़रूर शामिल होवें और अपनी क्षमता का प्रदर्शन करें। क्या पता आपकी किस्मत चमक जाए और आपके सपने क्या है, अपने सपनों की उड़ान भी पूरी हो जाए। तो ये तो थी एक छोटी जानकारी इंडियन एयरफोर्स एयरमैन 2020 की जो रैली निकली है, रैली होगी हरियाणा में, उसके बारे में। आशा करता हूँ मैंने जो आपको जानकारी दी है वो आपको अच्छी लगी और समझ में आई है। अगर जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर आपको क्या जरूर करना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में आपको इधर एक बेल आइकन दिखे उसको प्रेस करना ताकि जब भी कोई नई वीडियो डाल जाए उसका आपको पास क्या नोटिफिकेशन आ जाए और आप जल्द से जल्द क्या वो जानकारी पास को। तो आज की जानकारी बस इतना ही, मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।